पोस्ट मेनो पॉजल बटीग्डिंग क्या होती है भी मेनो पॉजल बलीडिंग किस ब्लीडिंग को हम पोश्ट मीनो पॉजल ब्लीडिंग कहते हैं और क्याabe contribute V तो पोस्त मीनोपोब़सल बीदिग मतलब में के बाद होने वाली ब्लीडिंग मिनोपोस के बाद ब्लीडिंग के मतलब है माथे आपके पीड़ी एक साल तक के लिए पूरी तरह से रूक Γ nett मेरो पोज़ुजेवल इस एatte में महिलों में 45 तौ 50 यार्सकी एज में होता है और उसके बाद फिर से ब्लीडिंग शुरू होती है तो उसे हम कहते हैं पोस्ट मिनो पॉजल ब्लीडिंग और इसे हम कभी भी आपको और मतीम किमिने लटार को सब्सक्राइब नहीं करते हैं अगर आपовал टिर्म जाना जरूरी है कि ऐसा क्यों हो रहा है और उसी accordingly treatment रहता है तो होती क्यों है इसके कई कारण होते है इसका जो सबसे कारण होता है वह होता है वेजाइनल एट्रोफी या फिर एंडुमेट्रियल एट्रोफी तो क्या होता है देखिए जो वेजाइना है क्योंकि मीनोपॉस जब हो जाता है तो हर्मोंस का लेवल नीच हो जाती है जिसके कारण कि बहुत फ्रिजाइल हो जाती है और बहुत जल्दी ब्लीड कर सकती है तो कभी हलका फुलका भी लग जाए या relationship के बाद में भी वेजाइनल एट्रोफी केसे में ब्लीडिंग हो सकती है उसे प्रकार से जो बच्चेदानी के अंदर की दिवार है बहुत थेंड आउट हो जाती है इंडोमेटर एट्रोफी हो जाती है उसके कारण भी वह ब्लीड होना की पॉसिमिलेटिए उसके हाई होती है तो जो सबसे कॉमनेस कारण है पॉस्मीरोपासल ब्लीदिंग का वैजाइनल या इंडोमेटर एट्रोफी होता है दूसरा कभी- कहते हैं इंडोमेट्म कहते है वह अधिक गोख कर जाती यह इ威द्यां कि उसका हाईपरफेजिया हो जाता है उसके तिकनेस बढ़ जाती है भर आपकामेनो अन्ट हो गया है तो बच्चे दानी जो अंदर की दिवार है उसकी थे grass नोर्मलमा एं मैक्सिम 42.0 4.0 का ज़लं ह अगर वह मोटी है तो हम उसे कहते हैं एंडोमेटरल हाइपरप्लेजिया यानि की बच्चे दानी की जो अंदर की दिवार है थेकंड हो गई है मोटी हो गई है तो एक इंपॉर्टन कारण होता है पोस्ट मेनोपॉसल ब्रीदिंग का कभी-कभी महिलाएं किसी दवाईयों पर होती है जैसे कि टेमोक्सिफन जो कि बहुत कमली ब्रेस कैंसर के पेशिंस भी यूज की जाती है या फिर कभी-कभी होती है कुछ महिलाएं तो होती है तो उसके कारण भी पोस्ट मेनोपॉसल ब्लीदिंग हो सकती है कभी-कभी बच्चे-दानी के मुख पे या सर्वाइकल पॉलिप होते हैं यह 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 होते हैं जो पोस्ट मेन पॉजल ब्लीदिंग देते हैं कभी-कभी बच्चे-दानी का कैंसर गर्बाश्य का कैंसर बच्चे-दानी के मुख का कैंसर वेजैना का कैंसर यानिकि सर्वाइकल कैंसर वेजैनल कैंसर यह सभी प्रकार के कैंसर भी कर सकते हैं कभी-कभी पेल्विस में किसी प्रकार का ट्रॉमा हो जाता है निकी चोट लग जाती है तो चोट लगने के कारण भी पोस्ट मीनोपॉसल ब्लीडिंग महिलाओं में हो सकती है तो यह कॉमन कारण है जिनसे की महिलाओं में एक बार मीनोपॉस होने के वाद में होते हैं विए उने के बाद आती है तो सबसे पहले हम उसका क्लिनिकर करते हैं का चंप किया जाता है सॉनोग्राफिय करा चाहिए और किस कारण में हो रही है जिसरे हैं जिसना कि मैंने सबसे पहले इस कारण में तो क已經 एり जरुट आठोड़ वेज़न ब्लीडिंग वेज़न लिट्रोफी के कारण हो रही है तो हम एस्टोजिन के ओइन्मेंट्स देते हैं यूज वियूसली लगाने वाले इस्टोजिन के ओवेज़न लिट्रोफी के केसे चुछा रिलीफ मिल जाता है और यह जाती है परंतु अगर यह ब्लीडिंग एंडुमेड्रेयों हाइपरडेयों किसकी कारण हो रही है यांकि तने देवार किसे कारण हो गई है एसके कारण हाइं है तो फिर हमें डीएनसी करने के जरुत रहते हैं, जिसके अंदर के हमारी इसको बेहोश करके endometrial biopsy लेते हैं कि अंदर से जांच का लेते हैं endometrium की biopsy ली जाती है जिसे हम लाब में टेस्टिंग के लिए बेशते हैं और उसमें हम देखते हैं कि उसके अंदर जो endometrial hyperplasia है यानि कि बच्चेदानी की जो दिवार मोटी हो रही है उसका क्या कारण है कभी-कभी वह सिंपल से फार्मिनल चेंजिस के कारण मोटी हो जाती है और कभी-कभी उसमें कुछ कैंसर चेंजिस जेवलप हो रही होते जिसके कारण की वह मोटी हो जाती है तो depending upon the cause यानि कि किस कारण से वे दिवार मोटी हो रही है treatment उसी के according रहता है अगर बच्चेदानी के दिवार मोटी सर्फ hormonal changes के कारण हो रही है तो हमें सर्जवी करने की ज़रूरत नहीं होती आगे हम usually progesterone hormone support देते हैं मेरे ना लगाया जा सकता है यानि कि मेली conservative management वहता है यानि कि दवाईयों से usually मरीज चीक रहे हो जाता है लेकिन हमें मरीज को follow up में रखने की ज़रूरत रहती है लेकिन अगर हमारी endometrial biopsy के रिपोर्ट में कुछ cancerous changes आते हैं या फिर a typical changes आते हैं तो usually surgical treatment रहता है surgical management रहता है और जैसा कि मैंने और अन्य कारण बता है आपको कि अगर कोई trauma है तो उसका accordingly treatment रहेगा अगर supposedly को infection है तो हम को infection को treat करने के लिए antibiotics देने रहेंगे तो basically हम clinical examination और sonography करके कारण ढूनते हो और कारण के according ही उसका treatment रहता है लेकिन post-menopausal bleeding को हम normal चीज नहीं consider कर सकते एक बार पीरिट चला गया है बारा महीने हो चुके हैं पीरिट गये को तो वापिस से bleeding महिला में कभी भी normal नहीं होती अगर आपको ऐसी समस्या जूज से जूजना पड़ रहा है यानि कि आपके पीरिट से एक बार चले गए हैं और साल बार हो गया और उसके बावजूद भी फिर से आपको bleeding हो रही है तो definitely आपको अपने gynecologist से concern करने की ज़रूरत है इस regarding अगर आपको फिर भी कोई confusion हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं online consultation की facility available है चैनल को subscribe कीजिए धन्यवाद